संतान दे संबंद विच थोड़ा जयाते आन रखना चाहिदा है थोड़ी जही जानकारियां वदाईयां जान ओ बच्चया दे पविख आपनी सुक्षांती राश्ट्र अते समाय दी चंगी विवस्था वरगे अनेका लाप्रापत कार सक देहन पगवती देवी शर्मा पुस एको गुन पुत्रो नच मूरक श्तान यपी अर्थात सो मूरक माडे संसकारी पुत्रा नालो इक गुनी संसकारवान पुत्तर चंगा है अजेहे अंगिनित कथन पार्ती साहित विच मिल देहन बच्चे कुम्यार दी गिल्ली मिट्टी वां घुन देहन गरब वस्था तो पांच साल दी उमर तक बच्चा सब तो वद सिखदा है जो उस्दे संपर्क विच गाल आउंदी है जिस तरह दावी महौल है उस्दे संसकार ओना दे कोमल मन चितते पैंदे हन विक्षत हुन्दे जान्दे हन अते समेदे नालनाल परिपक हुन्दे हन अभी मन्यूने पर विउ तोड़न दी क्रिया सिख़ी सी इस तो असी समझ सकने हा कि गरव वस्था विच बच्चे उत्ते साड़े विवहार अते चिंतन दा चंगा माड़ा प्रभा आपेंदा रहंदा है जेकर तुसी अपनी संतान योग सुन्दर अते महान बढ़ाउना चाहन दे हो ता उसे तरह दी सावधानिया वर्तनिया जुरूरी हन पेश पुस्तक विच गरव वस्था तो लैके वड़े होनते शादी दी त्यारी तक की की सावधानिया वर्तनिया चाहिदिया हन उन्ना दी संपूरन जानकारी बहुत ही सरल पाशा विच दित्ती गई है पुस्तक दे कु पुर्खा तो लेके आ मादमी तक अजेहे अंगीनत उधारन हन जिन्ना विच खून दे रिष्टे रखन वाले आ नालो पाव संबंद रखन दा अपने साबत हुन दे हन आत्मिक शांती दे लई बच्च्या दा सहारा गलत है जे करे सही है तब विरक्त सन्यासियां ब्रहमचा आत्मा नू ता शांती मिल ही नहीं सक दी असल विच आत्मिक शांती चंगे करम तो मिल दी है बच्च्या नू प्यार दुलारता करना चाहिदा है और ये वी देख दे रहना चाहिदा है कि उनना विच कोई गलत आदत ता पैदा नहीं हो रही इक आंख प्यार दी अते एक अख सुदा आद लई होनी चाहिदी है, गलत विभार जा गलत आदत नू प्यार अते हिम्मत नालो दूर करो, कदे डांडवी देना पवे ता उस दा पाव भी बच्च्यानू समझाओना चाहिदा है, बच्च्यानू विनमरता, सह योगता, मेहनत, समेधी पाबंदी दी सिख देनी चाहिदी है, इस तो भीना उनना दा सरफ पक्खी विकास संभव नहीं, बच्च्यानू अपने नाल राखके लोक विभार सिखाया जाना चाहिदा है, बच्च्यानू माप्या नाल अपने दिल दी गल कहन सुनन विच्ची जख नहीं होनी चाहिदी, मर्यादा कोई खत्रा नहीं रहन दा, शादी वियादे संभण विच ओना नाल सला मश्वारा तक करदे रहना चाहिदा है, पर कम भी इरता नाल ओना दी रूची नू जानना चाहिदा है, जेकर उस विच कुझ अनुचित जपदा है, ता सुधा आर्दी जरूरत पवे, ता कुशलता अते आदर्शा दी जान, विचार वटांदरे दे राही, अते साहित्त दे माध्यम तो करावनी बहुत जुरूरी है,